Welcome and welcome and welcome, तो most welcome in your channel Jain tutor. तो ये आपका अपना ही चैनल है jain tutor, जिसमें कि आप लोग जो है जो डिमांड करते हैं मैं उस डिमांड के भी आप पे क्वेश्चंस बनाता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास डिमांड आई थी कि मैं neet के क्वेश्चंस जो कि आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से चैप्टर है आपका motion in a plane, तो ये motion in a plane के क्वेश्चंस यहाँ पे हम करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे हम बहुत शॉर्ट तरीके से और बहुत ट्रिकी तरीके से क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ पे फुल एक्सप्लेनेशन बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चंस को हम कम्प्लीटली सॉल्व करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे स्क्रीन पे आ चुका है। तो क्वेश्चन जो है कि वो यहाँ पर क्या आपसे बताया जा रहा है, a car start from the rest and accelerate at the 5 metre per second square. Car जो है स्टार्ट हो रही है रेस्ट से और वो एक्सेलरेट करती है कितनी, 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। At time t is equal to four, t is equal to four second के बाद उससे एक बॉल क्या होती है, ड्रॉप होती है विंडो से, यानी कि टी बराबर 4 सेकेंड के बाद विंडो से एक बॉल को फेंक दी जाती है, जो कि एक पर्सन जो कि सिटिंग कार में बैठा हुआ है। What is the velocity and acceleration of the ball t is equal to 6 second. इस क्वेश्चन को मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया जो मैंने पढ़ा, बिल्कुल आपके हिसाब से ही मैं कह रहा हूँ कि जब हम क्वेश्चंस पढ़ते हैं तो हमें क्वेश्चन समझ में ही नहीं आते। तो मैंने यहाँ पे आपको क्या करा है कि बहुत आसान करने के लिए बहुत मेहनत करी है मैंने यहाँ पे डायग्राम से समझाने के लिए हर चीज़ को। तो आप बिल्कुल यहाँ पे क्या करेंगे, इस चैनल पे आपको यहाँ पे ए, मैं चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको ईजीली ईजी वेस्ट में करवा पाऊँ। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कार बना लेते हैं। देखिए यहाँ पे कार, एक कार है जो कि यहाँ पे इस समय कार किस में है, रेस्ट में रुकी हुई है। लेकिन जब कार किससे चलती है आपकी 5 मीटर पर सेकंड की स्क्वायर की स्पीड से, तो t बराबर 4 सेकंड पे क्या घटना होती है, t बराबर 4 सेकंड पे क्या होता है, यहाँ से एक बॉल ड्रॉप फेंक, एक बॉल इससे ड्रॉप कर दी जाती है। यानी कि कार के अंदर कोई पर्सन सिटिंग है, उसने क्या करा, कार से बॉल फेंक दी। तो चलिए हम बॉल को फिर फेंकते हुए दिखाते हैं। तो ये कार से निकलती हुई बॉल आ गई है। और अब आप देखेंगे, एक बात नोट करेंगे, जब किसी भी कार से या किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट से हम कोई बॉल या कुछ भी फेंकते हैं तो उसका पाथ जरा आप ध्यान में देखेंगे, पाथ इस टाइप का होता है। देखिए गिरने के दो तरीके होते हैं, बॉल बिल्कुल स्ट्रेटली भी गिर सकती है डाउनवर्ड डायरेक्शन में और साथ के साथ इस शेप में भी गिरती है। देखिए हमें कैसे पता चलता है कि कौन सी पोजीशन में बॉल किस रूप को फॉलो करेगी, ये आपका कहलाता है स्ट्रेट लाइन मोशन और ये आपने पढ़ रखा है, ये कहलाता है आपका पैराबोलिक मोशन। तो देखिए यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट होती है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रुका हुआ है, सपोज ये कार अगर स्टे होती है और अगर इससे बॉल फेंकी जाएगी तो ये बिल्कुल स्ट्रेटली डाउनवर्ड डायरेक्शन में गिरेगी। लेकिन अभी कार क्या कर रही है, मूव कर रही है, कार यहाँ पे एक्सेलरेट कर रही है 5 मीटर पर सेकंड की स्क्वायर की स्पीड से, और कार के चलने के टी बराबर 4 सेकंड के बाद उससे बॉल थ्रो की गई, तो नेचुरली उसका पाथ कैसा होगा आपका, पैराबोलिक। तो देखिए ये पैराबोलिक पाथ मैंने ड्रॉ करा है, ये पैराबोलिक पाथ होगा। इस पाथ में बॉल इस टाइप से गिरेगी यहाँ पे, और ये लास्ट में फाइनली यहाँ पे फाइल फॉल हो चुकी है, अर्थ पे आ चुकी है। तो ये इंपॉर्टेंट होता है कि जब किसी भी कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट से अगर कोई चीज़ थ्रो की जाती है तो उसका पाथ हमेशा किस टाइप किस टाइप का होगा, पैराबोलिक। अब क्यों ऐसा पा, पाथ होगा तो ये भी हम जान लेते हैं। देखिए जब किसी चीज़ से कोई चीज़ फेंकी जाती है तो ऑलरेडी वो बॉडी मोशंस में है, तो उसके साथ एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होती है। हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी यहाँ पे we x, और जो फेंकी गई है तो सॉरी ये we x है, और जो उसको फेंकी गई है तो एक डाउनवर्ड वेलोसिटी भी उस पर काम करेगी ग्रेविटी का, जिसको हम क्या कह देते हैं वी वाई। इसके लिए मैं भी आपको फिर डायग्राम बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ से बॉल जो है कार से थ्रो की जा रही है, ये कार है मूविंग में, इसका पाथ हो गया आपका पैराबोलिक। तो यहाँ पे इस समय इस पोजीशन पे बॉल पे कितने टाइप की वेलोसिटी वर्क कर रही है, अगर ये आपको समझ में आ गया तो आपके लिए ये क्वेश्चन सबसे आसान हो जाता है। तो आप जानते हैं कि इस समय यहाँ पे दो वेलोसिटी इस पे काम कर रही है, कौन सी, एक we x, we x कौन सी वेलोसिटी है, हॉरिजॉन्टल, जिस स्पीड से कार चल रही थी उसी की और उससे क्या मिलती है इसको, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी मिलती है। दूसरा यहाँ पे ग्रेविटी लगता है, अर्थ के ग्रेविटी के कारण ये वेलोसिटी क्या होती है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ जाती है। तो इस तरह से इस पोजीशन में बॉल्स पे दो प्रकार की वेलोसिटी वर्क कर रही है, एक we x और एक वी वाई। लेकिन अगर ये कार स्टॉप होती और इस समय गिरती कार तो बिल्कुल स्ट्रेट गिरती, तो इस समय यहाँ पे जो है केवल कौन सी वाली वेलोसिटी काम करती, केवल जो ग्रेविटी की होती वी वाई, क्योंकि we x यहाँ पे क्या हो जाती है जीरो, because car अगर रुकी हुई है तो कोई भी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी उसमें नहीं मिलेगी, केवल आपको कौन सी वेलोसिटी मिलेगी, ग्रेविटी के द्वारा। तो आप जान आप समझ गए कि यहाँ पे अगर कार मूव कर रही है तब उसके संग एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है और ग्रेविटी के कारण वी वाई वेलोसिटी। अब हमें फाइनली देखिए क्वेश्चंस में पढ़ते हैं, क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, टी बराबर फोर सेकंड पे जो ये घटना हुई है, ये टी बराबर फोर सेकंड की बात कर रहे हैं हम। तो यहाँ से बॉल ड्रॉप कर दी गई है कार से और इसके बाद यहाँ से पूछा जा रहा है व्हाट इज द वेलोसिटी, इसकी वेलोसिटी कितनी होगी और एक्सेलरेशन कितना होगा टी बराबर सिक्स सेकंड के बाद। अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चंस में मैं कुछ भी सॉल्व ना करूँ तो बिना सॉल्व करे मैं इसका आंसर आपको बता दूंगा और आप भी समझ जाएंगे। तो यहाँ पे चलिए पहले मैं आपको इसको बिना सॉल्व करे इसका आंसर बता देता हूँ, जिसको हम बोलते हैं ट्रिक्स और थोड़ा सा क्लेवरनेस उसका यूज करा जाता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन में दो चीजें पूछी जा रही है, एक तो वेलोसिटी पूछी जा रही है, सेकेंडली यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, एक्सेलरेशन। देखिए वेलोसिटी कुछ भी हो हमें नहीं मालूम वेलोसिटी कितनी होगी, क्योंकि वो तो हमें फाइंड करने के बाद ही पता चलेगी। लेकिन यहाँ पे ये तय है कि इस पे जब बॉडी गिरेगी तो उसमें एक्सेलरेशन कितना होगा, एक्सेलरेशन जो होगा वो केवल ग्रेविटी उसको जितना भी एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर सकती है वही होगा। और ग्रेविटी के द्वारा देखिए एक्सेलरेशन क्वेश्चन में मेंशन कर रखा है, ग्रेविटी का कितना एक्सेलरेशन है, टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। जी बिल्कुल आप सही समझ गए आप क्वेश्चंस को।
अगर आप यहाँ पे वेलोसिटी को इग्नोर कर दीजिए, देखिए मैं यहाँ पे एमसीक्यू के हिसाब से अगर बात कर रहा हूँ, ट्रिक से टिप्स से बात कर रहा हूँ, तो मैं इसको बिना सॉल्व करे इस पर मार्क करूंगा, वो भी 100% एक्यूरेट होगा। क्यों? एक्सेलरेशन आप देखेंगे अगर कोई भी बॉल गिर रही है तो केवल ग्रेविटी के द्वारा एक्सेलरेशन मिल रहा है, और ग्रेविटी के द्वारा एक्सेलरेशन कितना लग रहा है, 10 मीटर पर सेकंड। तो सिर्फ आप इसमें एक्सेलरेशन फोकस करिए। देखिए पहले ऑप्शन में एक्सेलरेशन दे रखा है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, दूसरे में दे रखा है 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तीसरे में दे रखा है 0 और चौथे में भी 0। तो आपको क्वेश्चन सॉल्व भी नहीं करना पड़ा और आपका आंसर आ गया, क्योंकि आंसर जो है इसमें अगर नन ऑफ दी वाला ऑप्शन होता तो शायद हमें ये क्वेश्चन पूरा सॉल्व करना पड़ता, लेकिन यहाँ पे आपका आंसर आ चुका है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपका आंसर है। तो आप बिना सॉल्व करे बिल्कुल सही तरीके से इस पर टिक लगाएंगे, आपका आंसर 100% करेक्ट होगा। तो ये हो गई आपके टिप्स, जिसको मैं आपको कहता हूँ बार बार अपनी वीडियो में कि मैं क्वेश्चंस को ट्रिक से टिप्स से भी समझाता हूँ और एक जनरल सोल्यूशन से भी बताता हूँ। अब चलिए यहाँ पे इस क्वेश्चन का हम निकालेंगे पूरा आंसर, और पूरा आंसर कैसे सही तरीके से निकलेगा वो भी हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो वेलोसिटी है इस पे दो टाइप की वेलोसिटी काम कर रही है, बिल्कुल एक आप समझ चुके हैं, ये है आपकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी और ये है वर्टिकल वेलोसिटी। कुल मिला के इस समय इस पे दो वेलोसिटी काम कर रही है। अब इन दोनों वेलोसिटी से जो रिजल्टेंट मिलेगा वो आपका आपकी स्पीड बताएगा, किसकी किसकी वेलोसिटी बताएगा, वो बॉल की, जो जिस स्पीड से बॉल बाहर गिर रही है उसकी वेलोसिटी को बताएगा। अब मैं आपको रिजल्टेंट निकालना बता देता हूं। रिजल्टेंट आप वैसे जानते हैं, अगर कोई चीज वेक्टर क्वांटिटी होता है तो उसको रिजल्टेंट निकालने का तरीका क्या होता है कि अगर यहाँ पे दो चीजें सेम डायरेक्शन में होती है, जैसे इसको मैं मान लूँ v1 और v2, तो सिर्फ उसका रिजल्टेंट क्या होता है v1 प्लस v2 होता है, ये आप समझ चुके हैं। लेकिन यहाँ पे दो, ये तो एक केस हो गया। दूसरा केस, अगर यहाँ पे v1 इधर है और v2 इधर है तो यहाँ पे रिजल्टेंट क्या होगा आपका, जो भी बड़ा होगा v1 माइनस we होगा। तो ये दूसरा टाइप का रिजल्टेंट हो गया। और तीसरा, जैसे कि इस क्वेश्चन में एक आपकी वेलोसिटी इधर है और एक वेलोसिटी डाउनवर्ड है, ये v1 मान लेते हैं, ये v2, तो इसका रिजल्टेंट v स्क्वायर बराबर कितना होगा आपका we x square, Pythagoras थ्योरम लगाएंगे वी वाई स्क्वायर, तो v बराबर कितना आ जाएगा under root v x square plus v y square होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये एक इसको कनेक्ट कर दे रहा हूँ, ये थोड़ा सा रह गया लिखने को, तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा वी स्क्वायर स्क्वायर रहेगा यहाँ पे लिखने को। तो इनका वी एक्स वी स्क्वायर जो जो कि बॉल की वेलोसिटी है वो उसका रिजल्टेंट कैसे मिलेगा, इन दोनों के स्क्वायर के सम्स के इक्वल मिलेगा। तो चलिए अब मैं आपके लिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करा रहा हूँ। मैं फुल स्क्रीन पे आ रहा हूँ क्योंकि फुल स्क्रीन से आपको क्वेश्चन समझने में बहुत हेल्पफुल होगी। तो चलिए ये क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे फुल स्क्रीन पे आ गया हूँ।
तो फुल स्क्रीन पे आके मैंने ये क्वेश्चन को फिर से ड्रॉ कर दिया। ये आपकी थोड़ी सी मिसप्रिंट हो गए यहाँ पे, ये वी वाई और यहाँ पे ये स्क्वायर की टर्म्स है, तो आप इसको यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। मैं अगर इसको मिटा लूंगा तो मिट जाएगा, बट इसका मतलब यहाँ पे यही है। तो चलिए अब आप यहाँ पे हम क्वेश्चन पे सबसे पहले हमने अब समझ लिया कि बॉल की वेलोसिटी निकालनी है, तो हमें दो वेलोसिटी निकालनी है, एक वी एक्स और एक वी वाई। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वी एक्स की वेलोसिटी। तो सबसे पहले हम हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी निकालेंगे। हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी निकालने के लिए क्वेश्चंस को एक बार देख लेते हैं। अब car start from rest, rest का मतलब आप जानते हैं अगर कोई बॉडी रेस्ट में है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी ऑलवेज क्या होती है, जीरो। सेकेंडली आपको दे रखा है एक्सेलरेशन कितना दे रखा है, five metre per second square. Time आपको मेंशन कर रखा है कितना टाइम के बाद आपसे वेलोसिटी बॉल गिराई गई थी, फोर सेकंड के बाद। तो जब तक वो कार में थी तो वो कार की स्पीड से थी बॉल, और कार में कब तक थी वो फोर सेकंड। तो फोर सेकंड के बाद उसकी जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी वो कितनी होगी, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जो कि हमें वी एक्स फाइंड करना है। अब आप देखेंगे यहाँ पे किस फॉर्मूले से हम इसकी स्पीड निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे यू है, ए है, टी है, और यहाँ पे हमें वी एक्स फाइंड करना है। हम इक्वेशन मोशन को लिख लेते हैं। इक्वेशन मोशन हमारे पास क्या होते हैं, v बराबर u प्लस ए टी होता है, s बराबर u t plus half a t square होता है, और तीसरा फॉर्मूला होता है v स्क्वायर बराबर u square plus two a s. देखिए फॉर्मूले को लगाने की ट्रिक्स अगर आप लोगों में नहीं होगी तो आप क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ओनली एक ही टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। मैं चाहता हूं कि आप एक क्वेश्चन सॉल्व करें और उसके बिहाफ पे दसियों क्वेश्चन अपने आप कर ले। तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कितनी चीजें यहाँ पे प्रेजेंट है। तो इस इक्वेशन मोशन में कितनी चीजें प्रेजेंट है आपके पास, पांच चीजें होती है, v, u, a, t और s। अगर ग्रेविटी की बात करते हैं तो ग्रेविटी में a रिप्लेस हो जाता है किससे, जी से, और s किससे रिप्लेस हो जाता है, s से। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपके पास u है, a है, t है और v है। तो क्या चीज नहीं है इसमें, s नहीं है। बिल्कुल अब आप सही उस पर पहुंच गए हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे s में फॉर्मूला सेकंड इक्वेशन है, थर्ड इक्वेशन है, लेकिन पहला फॉर्मूला विदाउट s है। बस अब आपने पकड़ लिया नस इसकी। यहाँ पे आप देखेंगे कि first question first equation motion का यूज करेंगे, v बराबर u प्लस ए टी। तो v की जगह हमने यहाँ पे लिख लिया है v x u plus a t, और यहाँ पे वैल्यू लगा देंगे, v की u की जगह आ गई है जीरो, a की जगह आपको गिवन है कितना फाइव और t बराबर फोर। तो ये आपकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी आ गई है जो कि हमें यहाँ पे फाइंड करनी थी। तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमने क्या निकाल ली है, v x. Now we find the value of v y. V y कैसी वेलोसिटी है आपकी, डाउनवर्ड डायरेक्शन ग्रेविटी के अंडर में है। तो देखिए हम पहले ग्रेविटी के अंडर में निकालेंगे, तो यहाँ पे क्या क्या चीज हम पे क्लियर है हम उसको लिख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ग्रेविटी के लिए भी बॉल को कार से ही गिराया गया है, तो स्टार्टिंग वेलोसिटी कितनी है इसकी भी जीरो है। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है टाइम। देखिए टाइम पहले t बराबर फोर सेकंड तक जब कहा गया था t बराबर फोर सेकंड तक, तब तक वो कार के अंदर थी। और आप आपसे जब पूछा जा रहा है कि बॉल को ड्रॉप कर दिया गया when the velocity वेलोसिटी और एक्सेलरेशन फाइंड करना है टी बराबर सिक्स सेकंड पे, तो हमें सिक्स सेकंड में निकालना। तो हवा में कितनी देर रही वो, हवा में रहने का मतलब होता है ग्रेविटी में रहना। तो हवा में कितनी देर रही बॉल, सिक्स माइनस फोर यानी कि टू सेकेंड। तो टू सेकेंड तक वो हवा में रही है। तो यहाँ पे जब हम वी वाई निकालेंगे तो टाइम कितना मेंशन करेंगे आप, टू सेकेंड, क्योंकि यहाँ से जो सिक्स सेकेंड दे रखा है वो स्टार्टिंग से दे रखा है और स्टार्टिंग से ऑलरेडी चार सेकेंड वो कार के अंदर रही है, तो कार के हिसाब से उसमें जो टाइम है वो कंज्यूम हो चुका है। लेकिन हमें यहाँ पे वी वाई जो निकालना है, केवल एयर में वो कितनी देर रही, ग्रेविटी में कितना रही, वो हमें टाइम लेना। तो टाइम आपका आ गया टू सेकेंड। अब ग्रेविटी में आपको एक्सेलरेशन दे रखा है और नहीं भी दे रखा हो तो हम 9.8 या 10 लगा लेते हैं। तो यहाँ पे आपको गिवन है कितना, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। फिर से हम इक्वेशन वही लगाएंगे जिसमें कि आपका एच नहीं आता हो। तो v बराबर u प्लस ए टी होता है। ग्रेविटी में एक की जगह क्या रिप्लेस हो जाता है, g। और डाउनवर्ड डायरेक्शन में जी बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जितने भी फॉर्मूले लगाते हैं वो सारे फॉर्मूले प्लस में होते हैं, और जो भी फॉर्मूले अपवर्ड डायरेक्शन में लगाए जाते हैं वो सारे फॉर्मूले आपके किस में होते हैं, नेगेटिव में होते हैं। तो यहाँ पे अब वैल्यू लगा देते हैं, तो u की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे भी वही सेम है, तो u की वैल्यू कितनी हो गई जीरो, g की वैल्यू हो गई टेन, बट टाइम यहाँ पे चेंज हो गया टू सेकेंड। तो देखिए अब इसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं, तो ये आ गया आपका ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो ये आपकी वर्टिकल वेलोसिटी भी निकल गई और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी निकल गई। अब हमें निकालनी है कार की वेलोसिटी। तो कार की वेलोसिटी का फॉर्मूला मैं यहाँ पे कह चुका हूँ कि थोड़ा मिसप्रिंट है, तो आप इसको यहाँ पे करेक्ट कर लेंगे। स्क्वायर है, स्क्वायर है और वी वाई स्क्वायर। तो इसी फॉर्मूले का अगर हम स्क्वायर हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ से अंडर रूट आ जाएगा, यानी कि ये वी स्क्वायर बराबर V X square plus V Y square है। स्क्वायर रूट हटाया यहाँ से, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये अंडर रूट आ जाएगा V X square V Y square. इसको मैंने यहाँ पे लिख दिया है क्योंकि हमें जो वेलोसिटी निकालनी है वो रिजल्टेंट बताना पड़ेगा। अब यहाँ पे हमने वी एक्स की वैल्यू लगा देते हैं। वी एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, जी बिल्कुल, तो ट्वेंटी का स्क्वायर। अगेन वी वाई भी हमारे पास कितनी है, ट्वेंटी, तो ये भी ट्वेंटी का स्क्वायर। तो ये आपका आंसर आ गया फोर हंड्रेड प्लस फोर हंड्रेड और ये कुल मिला के हो गया आपका एट हंड्रेड। अब अगर आपको 800 का अंडर रूट निकालना नहीं आता है तो आप बचपनों की तरह जैसे आप बचपन में करते थे स्क्वायर रूट वैसे फाइंड कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा यहाँ पे टाइम कम होता है तो चला के आप दिखा सकते हैं। सिंपल आप इसको लिख देंगे two into four hundred, eight hundred को तोड़ के लिख दिया और फोर, फोर हंड्रेड का अंडर रूट कितना होता है ट्वेंटी, ट्वेंटी बाहर आ गया तो ये रूट टू। तो ये आपकी आ गई velocity twenty root two metre per second. और मैंने जैसे स्टार्टिंग में बताया था एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन जो है वो इसका यहाँ पे 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर रहेगा, क्योंकि ग्रेविटी में जब बॉल गिरेगी तो ग्रेविटी वाला एक्सेलरेशन लगेगा। और उसी के बिहाफ पे मैंने आपको ये फर्स्ट वाला आंसर स्टार्टिंग में बता दिया था बिना सॉल्व करे क्वेश्चंस को। अब यहाँ पे हमने सॉल्व कर लिया तो देखिए टैली कर लेते हैं, वी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई twenty root two metre per second, और एक्सेलरेशन में फाइंड नहीं करना था, ये तो हमें समझना था। तो अब आप देखेंगे फाइनली ऑप्शन हमारा यहाँ पे कौन सा करेक्ट हो गया, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट है आपका।
तो अब आपने ये क्वेश्चंस को समझ लिया है कि क्वेश्चंस हम कैसे करेंगे। तो क्वेश्चंस को यहाँ पे आप बहुत चालाकी से भी कर सकते हैं और पूरा मैंने आपको सॉल्व इसलिए कराया है कि कोई कंफ्यूजन आपके माइंड में ना रह जाए। तो चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चंस पे हम आ जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम आ रहे हैं फिर से यहाँ पे neet के 2021 का अगेन सेकंड क्वेश्चन ये आया हुआ है। सबसे पहले क्वेश्चंस को हमें रीड प्रॉपरली करना चाहिए, लेकिन ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके वन बार रीडिंग कर लेना चाहिए, उसके बाद थोड़ा सा आपको हिंट मिलता है। तो पहले हम रीडिंग करते हैं। A particle moving in a circle of radius r with uniform speed take a time t to complete one revolution. If this particle were projected with the same height, same speed at an angle theta to the horizontal, the maximum height attained by it equal 4r, the angle of projection theta. मेरे को तो इतना लंबा क्वेश्चन पढ़ता हूँ तो मैं घबरा जाता हूँ, मेरे को कुछ समझ में नहीं आता कि क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है क्या नहीं करा जा रहा। बस मैंने तो अभी आपको रीडिंग करके इसलिए दिखाया है क्योंकि क्वेश्चन में रीडिंग करने से हमें कुछ भी नहीं मिलता, लेकिन थोड़ा बहुत रीडिंग जरूर करना चाहिए क्योंकि कुछ ना कुछ क्लू मिल जाते हैं। अब मैं आपको भी इस क्वेश्चन को एक एक पॉइंट से लेके चलते हैं और डायग्राम बना के मैं चलूंगा। आपको मैं हर क्वेश्चन को इतना इजी करने की कोशिश करूंगा कि मैं सारी चीज़ें आपको डायग्राम से बना बना के एक्चुअल में दिखा सकूं। तो देखिए सबसे पहले आपसे क्या कहा गया, आप particle moving in a circle of radius r with uniform speed taken time to complete one revolution. तो देखिए पहली लाइन का मतलब हम समझ लेते हैं। तो पहले लाइन के लिए मैंने एक डायग्राम बना दिया है आपके लिए। एक सर्कल है, जी बिल्कुल एक सर्कल है जिसकी रेडियस कितनी है आपकी आर। ये सर्कल है, एक रेडियस आर है। ये इसमें क्या कर रहा है, यूनिफॉर्म स्पीड। देखिए यूनिफॉर्म स्पीड क्या मतलब क्या होता है, जब कोई बॉडी अपनी स्पीड चेंज नहीं करता, उसकी स्पीड कांस्टेंट रहती है, तो वो स्पीड कहलाती है यूनिफॉर्म। तो जैसे कि हमारा अर्थ का रोटेशन, अर्थ जो है सन के चारों रिवॉल्व करती है, तो वो यूनिफॉर्म स्पीड से या यूनिफॉर्म वेलोसिटी से रिवॉल्व कर रही है, तो उसका यहाँ पे स्पीड कैसे कहलाएगी, यूनिफॉर्म। तो यहाँ पे भी यही क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि सर्किल की रेडियस आर है और यूनिफॉर्म स्पीड कितनी है, यूनिफॉर्म स्पीड से वो मूव कर रहा है। तो मैंने यहाँ पे यूनिफॉर्म स्पीड को देखिए मेंशन कर रखा है, वी ले रखा है। और एक पूरा जहाँ पे ये पार्टिकल यहाँ से घूमता हुआ इधर होके वापस इधर आ जाता है, तो घूमता हुआ पार्टिकल तो पूरा करने में, एक चक्कर पूरा करने में कितना टाइम लग रहा है, टी टाइम। तो मैंने नीचे लिख रखा है, थोड़ी सी मेरी हैंड राइटिंग अच्छी नहीं होती है तो मैं डायग्राम से बना के भी चलता हूँ और हैंड राइटिंग से तो समझा ही देता हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे आप देखेंगे एक चक्कर पूरा लगाने में कितना टाइम लग रहा है यहाँ पे इसको, टी टाइम। अब देखिए नेक्स्ट आगे की लाइन पढ़ते हैं, एक एक टुकड़ों टुकड़ों में लाइन पढ़ेंगे, क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है।
If this particle were projected, अब इस पार्टिकल को हमने प्रोजेक्ट किया, प्रोजेक्ट का मतलब होता है फेंकना, थ्रो करना, विद द सेम स्पीड, जितनी स्पीड से इसमें घूम रहा है ना उसी स्पीड से हमने इसको प्रोजेक्टेड करा at, at an angle theta to the horizontal. तो देखिए यहाँ पे भी मैं फिर डायग्राम बना लेता हूँ। यही जो पार्टिकल था इसको हमने इस तरह से फेंका, ये देखिए फेंक दिया मैंने। और क्या कंडीशन है फेंकने में, कंडीशन ये है कि इसकी वेलोसिटी वही है जो इसकी वेलोसिटी, जितनी वेलोसिटी से वो इसमें रिवॉल्व कर रहा था उतनी ही वेलोसिटी से वो उसको थ्रो किया गया। कितने एंगल से प्रोजेक्टेड किया गया इसको, थीटा डिग्री एंगल से। तो देखिए यहाँ पे थीटा डिग्री एंगल से इसको प्रोजेक्टेड किया गया है। अब वो यहाँ पे क्वेश्चन क्या रहा है, maximum height attained by it equal four R. Four R का मतलब है कि जितना ये सर्किल की रेडियस है उसका फोर आर टाइम्स उसकी क्या है, हाइट है मैक्सिमम। यानी जब हमने उसको फेंका, देखिए जब किसी को फेंकते हैं ना तो फेंकने के बाद जितनी मैक्सिमम हाइट अरसे होती है वो यहाँ पे कितनी मेंशन बताया जा रहा है, फोर आर। अगर मैं इसको एग्जाम्पल ले लूँ, मान लो कि यहाँ पे इसकी रेडियस टू होती है तो आप इसका आंसर बताइए कि टू के हिसाब से कितनी हाइट होती है, तो टू का फोर टाइम्स कर लेंगे, फोर इंटू टू यानी कि आपको एट मीटर तक की डिस्टेंस पे फेंकना होता है, उसको थ्रो करना। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन में कहा गया कि मैक्सिमम हाइट जो है वो कितनी है, फोर आर। तो जितनी ये आर थी ना, मैंने देखिए टुकड़े करके दिखाए, एक R, one R, two R, three, four, तो ये टोटल हाइट कितनी हो गई, फोर आर के बराबर है इसकी मैक्सिमम हाइट। तो अभी मैंने क्वेश्चन को सॉल्व नहीं किया, मैं सिर्फ क्वेश्चन को समझा रहा हूँ, अभी सॉल्व हम करेंगे। और देखिए हमें निकालना क्या है, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, जितने एंगल से हमने फेंका है, देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, जितने एंगल से हमने फेंका है वो एंगल आपको फाइंड करना है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे फाइंड करने के लिए फिर से हम आ जाते हैं फुल स्क्रीन पे। तो फुल स्क्रीन पे थोड़ा सा डायग्राम समझने में और करने में आसानी हो जाती है। तो यहाँ पे हम फिर से किस पे आ गए, फुल स्क्रीन पे, और ये क्वेश्चन वही है जो अभी मैंने पढ़ा था वैसी की वैसी है, और ये डायग्राम भी वही क्वेश्चन है जो है। यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखा है मैक्सिमम हाइट कितनी है, फोर आर। अब आप देखेंगे, नोट करना है आपको कि आपको क्या निकालना है, थीटा निकालना है, प्रोजेक्शन निकालना है। अब आप देखिए प्रोजेक्शन निकालने के लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि इस सर्कल में कितनी वेलोसिटी से वो रिवॉल्व कर रहा है, क्योंकि अगर इसकी वेलोसिटी पता चल जाएगी तो वही वेलोसिटी को हमें यहाँ पे यूज करना है। तो पहला काम हम ये कर लेते हैं कि सर्कल में जो पार्टिकल मूव कर रहा था उसकी वेलोसिटी कितनी है, बिकॉज क्वेश्चन में वेलोसिटी मेंशन नहीं है। तो वेलोसिटी निकालने के लिए सबसे पहले हम वेलोसिटी का फॉर्मूला ले लेते हैं। वैसे जनरली फार्मूला वेलोसिटी का डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है, मैंने डिस्टेंस लिख दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि हमें यहाँ पे मैग्नीट्यूड यूज करना है। आप वैसे अगर जन-, अगर फॉर्मूला करेक्ट करेंगे तो फॉर्मूले में होता है velocity is equal to displacement upon time.
ठीक है। और डिस्टेंस यहाँ पे हमें इसलिए लेनी है क्योंकि यहाँ पे वेलोसिटी मैग्नीट्यूड के रूप में फाइंड करना है, तो मैग्नीट्यूड के लिए यहाँ पे डिस्टेंस काउंट करी जाएगी। अब आप जानते हैं कि अगर कोई पार्टिकल सर्कल में मूव करता है तो एक, एक रेवोल्यूशन यानी एक चक्कर लगाने में वो कितनी डिस्टेंस तय कर लेता है, एक चक्कर लगाने में वो तय करता है अपने सरकमफ्रेंस के बराबर। तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला आपने पढ़ रखा है कितना होता है, टू पाई आर। तो यहाँ पे हम डिस्टेंस की जगह लगाएंगे फॉर्मूला कितना, टू पाई आर, सरकमफ्रेंस एक चक्कर में पार्टिकल के द्वारा कवर की गई डिस्टेंस। और टाइम आपको दे रखा था, एक चक्कर जब कंप्लीट कर लेता है, एक रेवोल्यूशन कंप्लीट कर लेता है, तो उसमें टाइम पीरियड आपको कितना दे रखा है, टी। तो इस तरह से हमने देखिए वेलोसिटी फाइंड कर ली है। अब यही वेलोसिटी हम इसमें यूज करेंगे जब हम इसको थीटा निकालेंगे। तो अब इसके लिए हम यहाँ पे आ जाते हैं मैक्सिमम हाइट के लिए। तो देखिए मैक्सिमम हाइट के लिए फॉर्मूला आपने पढ़ रखा है, प्रोजेक्टाइल मोशन के तीन फॉर्मूले होते हैं, रेंज का, टाइम ऑफ फ्लाइट का और मैक्सिमम हाइट के फॉर्मूले। ये हम जब पढ़ते थे इलेवेंथ क्लास में तो ड्राइव भी करते थे, बट आपको ड्राइव नहीं करना है। यहाँ पे आपको ये फॉर्मूले जो है, मैं आपको ये टिप्स भी देना चाहता हूँ, ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आप फिजिक्स को स्ट्रांगली करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप एक कॉपी उठाइए, कॉपी पे जितने भी फॉर्मूले आप, आप एक जगह लिख लीजिए। लिखने के बाद वो ऐसे लर्न करिए कि जब आपको एकदम से कोई फॉर्मूला आपसे पूछा जाए तो आपके, आपको बिल्कुल तुरंत सडनली वो फॉर्मूला आपकी मेमोराइज यानी कि तुरंत बाहर निकल के आ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास निकालने का टाइम नहीं होता है, हम डायरेक्ट अप्लाई करते हैं क्योंकि इतना टाइम हमारे पास नहीं होता है। तो यहाँ पे भी हमें मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला जो है वो डायरेक्टली याद होना चाहिए। तो मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला हमारे पास कितना होता है, V square sine square theta upon two G. वैसे यू होता है क्योंकि मैंने यहाँ पे वाली वेलोसिटी ली है, क्योंकि यही वेलोसिटी हमें इसमें यूज करनी है कि यहाँ पे दोनों वेलोसिटी यहाँ पे सेम है। अब इनकी देखिए वैल्यू लगाएंगे यहाँ पे हम, v की वैल्यू हमारे पास कितनी है, v की वैल्यू हमारे पास कितनी है, two pi r upon T, और स्क्वायर है तो उसका स्क्वायर कर दिया। तो यहाँ पे v की वैल्यू लगा ली। V की वैल्यू निकालने के बाद आप इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए मैं आपको सॉल्व भी कर दिया मैंने यहाँ पे, टू पाई आर का होल स्क्वायर खोलेंगे तो ये आपका हो जाएगा, मैं इसको यहाँ पे एरो से दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया टू का square four pi square R square, और ये वाला जो टी है ना, ये टी आ गया आपका नीचे की तरफ, तो यहाँ पे ये भी स्क्वायर में आएगा, तो ये जो जो टी स्क्वायर है तो ये टी स्क्वायर यहाँ पे नीचे की तरफ आ गया। तो इस तरह से हमने इसको सॉल्व कर लिया। अब देखिए हमें निकालना क्या है, मेन रूप से हमें निकालना है एंगल। एंगल यहाँ पे कितना है, साइन स्क्वायर थीटा। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, साइन स्क्वायर थीटा की टर्म्स को ए, ए, मतलब इसको इक्वेट कर लेते हैं, साइन स्क्वायर थीटा निकालेंगे तो इसको यहाँ पे हम तो कुछ काटा पीटी भी कर लेते हैं। देखिए फोर से फोर कट गया, आर से एक पावर आर की कट जाएगी तो एक आर बचेगा यहाँ पे। अब यहाँ पे आप देखिए कितना आया, साइन स्क्वायर थीटा निकालेंगे तो ये हो गया आपका, इधर तो कुछ बचा नहीं तो ये इधर आ जाएगा टू जी टी स्क्वायर। मैं इसको यहाँ पे अलग से लिख देता हूँ आपके लिए, टू जी टी स्क्वायर, और इधर आपका बचा कितना, pi square into R और साथ में बचा कितना, साइन स्क्वायर थीटा। तो साइन स्क्वायर थीटा निकालेंगे तो ये चीज़ आ जाएगी आपके डिवाइड में। तो अब आपने समझ लिया है, तो साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू आ गई two G T square pi square R. अब यहाँ पे स्क्वायर लगा हुआ है तो स्क्वायर को यहाँ से हटाएंगे तो यहाँ पे दे देंगे स्क्वायर रूट। बट आप क्वेश्चन पे रुकिए, जल्दीबाजी मत करिए, क्वेश्चन पे आप देख लीजिए कि आप में कोई भी अंडर रूट वाला ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे हम अंडर रूट की जगह जब किसी चीज़ पे जैसे x square equal to Y है तो एक्स इक्वल टू अगर हम निकालें तो स्क्वायर रूट ना लगा के हम स्क्वायर रूट की जगह पावर कितनी लगा सकते हैं, वन बाई टू। तो यहाँ पे हम यहाँ पे स्क्वायर हटाएंगे और स्क्वायर हटा के इसकी पावर क्या लगा देंगे, वन बाई टू। अब आपको केवल थीटा निकालना है तो साइन को भी हटाएंगे। अब साइन को हटाने के लिए आपने जानते ही हो, अगर साइन थीटा बराबर वाई है और अगर थीटा निकालना है तो ये साइन उधर जाके कन्वर्ट हो जाता है किसमें, साइन इनवर्स में। तो यहाँ से साइन थीटा को हटा के थीटा निकालेंगे तो ये उधर जाके बन जाएगा इनवर्स। अब आप बच्चों ताली बजाइए, ये आपका आंसर आ गया और इसको ढूंढिए तो देखिए आपका आंसर ये मैच कर गया आपके फर्स्ट वाले ऑप्शन से। तो ये आपका हो गया ऑप्शन ए इज करेक्ट। तो मैंने ये कोशिश करी है कि क्वेश्चंस को आसान से आसान करने के लिए मैं डायग्राम्स बनाता हूँ, डायग्राम्स के बिहाफ पे मैं क्वेश्चंस को समझाता हूँ, आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन ना बना रहे। मैं कोशिश करता हूँ कि पूरे क्वेश्चंस करने के लिए अभी इस वीडियो में मैंने दो ही क्वेश्चंस करे हैं, तो आगे की वीडियो के जो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको आगे कंटिन्यू करूँ अदर पार्ट, यानी कि अभी 2021 के ही मैंने एमसीक्यू प्रोवाइड कराया है इसके PYQ, और मैं चा, आप चाहते हैं कि अगर मैं आगे के पार्ट्स, आगे के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन प्रोवाइड करूं तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स जरूर करिए। और मैं कमेंट्स करने से मुझे बड़ा क्या होता है, मोटिवेशनल मिलता है, बिकॉज क्वेश्चन बनाते समय बहुत मेहनत करनी पड़ती है। आप लोग मुझे साथ दीजिए, मैं आप लोगों के संग जो है प्रूफ करके दिखाऊंगा कि फिजिक्स से आसान कोई सब्जेक्ट नहीं है। कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी कंफ्यूजन आपके माइंड में बना रहना है, इसके लिए मुझे आप कमेंट्स भी कराइए और इस क्वेश्चंस में बताइएगा कि कौन सी ऐसी बात है जो आपके माइंड में जो बिल्कुल भी क्लियर नहीं हो पाई है। मैंने अपनी तरफ से पूरा हंड्रेड परसेंट करने की कोशिश करी है और आई होप कि आपको हंड्रेड तो नहीं नाइन्टी परसेंट आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट रह जाते हैं तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट्स करिए और वीडियो को आगे थोड़ा ये है कि अगर अच्छी लग रही है तो अदर्स लोगों में शेयर करिए, और ताकि उससे चैनल भी ग्रोथ होगा। और चैनल ग्रोथ होने के साथ साथ क्या होता है कि हमें मोटिवेशनल मिलता है। आप समझते हैं कि देखिए मैंने डायग्राम बनाया, कितने मेहनत से बनाया। अब थोड़ा सा आप लोगों का साथ चाहिए कि आप चाहते हैं कि मुझे वीडियो मिलते रहे तो मैं आपको ये वीडियो प्रोवाइड कराता रहूँगा। चलिए थैंक यू वेरी मच, आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।